Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। और आज मैंने पैटर्न भी थोड़ा सा चेंज किया हुआ है। आप लेक्चर को एंड में बताना आपको पैटर्न कैसा लगा। ओके, आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ military exercises. जैसे 2024 का साल चालू हो गया है और जनवरी 2024 में एक बहुत इंपॉर्टेंट military exercises हुई हैं। अब देखिए, मैं उसको एमसीक्यू फॉर्म में आपके सामने लेके आया हूं। मैं टॉपिक भी डिटेल में डिस्कस करूंगा और आपको क्वेश्चंस भी बताऊंगा किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेक्चर को एंड तक जरूर देखना और जरूर बताना आप मुझे कि ये मेरा नया वे आपको कैसा लग रहा है। ओके, तो चलिए military exercises जनवरी मंथ की हम स्टार्ट करते हैं, that is जो अभी न्यूज में है। क्वेश्चन आपके सामने देखिए, यहाँ पर एक इनॉग्रल एडिशन हुआ है, एक ज्वाइंट military exercise हुई है जिसका नाम है डेजर्ट साइक्लोन 2024। ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि ये अभी हेल्ड हुई है इंडिया और एक किसी कंट्री के साथ। मैंने पूछा, और राजस्थान में एक्सरसाइज कंडक्ट हुई है जनवरी 2024 में। तो मैंने पूछा इंडिया और किस कंट्री के साथ ये एक्सरसाइज अभी रिसेंटली कंडक्ट हुई है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। ओके, you have to mark the correct answer. तो करेक्ट आंसर है that is UAE. ठीक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, याद रखिएगा। अब मैं यूएई की बात कर रहा हूं तो देखिए यहां मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया है कि desert cyclone 2024 it's a joint army exercise, India और यूएई के साथ हुई है। और याद रखिएगा महाजन जो राजस्थान में जगह है वहां पर ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। तो मैंने यहां डिटेल भी आपको दे दी और एमसीक्यू फॉर्म में क्वेश्चन भी आपको बता दिया मैंने कि किस तरह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो correct answer that is desert cyclone का क्या है, that is UAE, India and UAE, और राजस्थान में कंडक्ट हुई है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है। सेकंड क्वेश्चन है, अभी इंडियन नेवी ने, ठीक है याद रखिएगा, P8I, a long range maritime patrol aircraft, याद रखिएगा, ठीक है, ये अभी हमने, याद रखिए इंडियन नेवी ने क्या किया है, रिसेंटली लैंड किया है गुआम में। गुआम में हमने भेजा है, गुआम आइलैंड से बहुत फेमस है, to participate in exercise sea dragon 24, मतलब सी ड्रैगन एक्सरसाइज 2024 में कंडक्ट हो रही है, वहां हमने भेजा है। और मैंने लिखा है ये जो एक्सरसाइज है is conducted by which of the following countries, कौन कंट्री, याद रखिएगा, इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराती है एक्सरसाइज सी ड्रैगन 2024। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है कि इसका आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर में आपको देखिए ऑप्शंस आपके सामने कनाडा है, यूएसए है, जापान है या साउथ कोरिया है। इसका करेक्ट आंसर है that is USA. ठीक है, अब मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ। सी ड्रैगन एक्सरसाइज याद रखिएगा, देखिए मैंने लिख भी रखा है एक्सरसाइज सी ड्रैगन 24। ठीक है, ये एक मल्टीनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज है। ठीक है, और इसमें कंट्रीज देखिए, इंडिया पार्टिसिपेट कर रहा है, जापान पार्टिसिपेट कर रहा है, साउथ कोरिया पार्टिसिपेट कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया पार्टिसिपेट कर रहा है और यूएस पार्टिसिपेट कर रहा है। ठीक है, ये कंट्रीज, इतनी सारी कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। और ये गुआम जो है एक यूएस का आइलैंड टेरिटरी है जो पैसिफिक ओशन में लोकेटेड है। आप पैसिफिक ओशन का डायग्राम देखिएगा, वहां गुआम आइलैंड आपको दिखेंगे जो पैसिफिक यार किसकी टेरिटरी है, that is US island की टेरिटरी है। ओके, तो क्वेश्चन अगर आपके सामने इस तरह का आता है कि इंडियन नेवी ने अपना एक मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट जो भी रिसेंटली न्यूज में था, ठीक है, और क्वेश्चन क्या है, this exercise is conducted by which of the following countries, तो करेक्ट आंसर है that is USA. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड में आते हैं।
नेक्स्ट एक्सरसाइज है सहयोग काइजिन 2024, ये एक ज्वाइंट एक्सरसाइज है। मैंने पूछा है रिसेंटली ये इंडिया और किस कंट्रीज के साथ हुई है, किस कंट्री के साथ हुई है, और ये हुई है अभी कोस्ट ऑफ चेन्नई में, ठीक है, चेन्नई के कोस्ट में हुई, ये समझ में आ गया, बट इंडिया और किस कंट्री के साथ हुई है। ऑप्शंस आपके सामने, अगेन यहाँ आपको डायरेक्ट आंसर मार्क करना पड़ेगा, करेक्ट आंसर है जापान के साथ। अब मैं इसकी डिटेल्स आपको देता हूं, देखिए मैंने यहाँ डिटेल लिख दिया है। सहयोग काइजिन जो है 2024 एक मैरीटाइम एक्सरसाइज है और इंडिया और जापान के बीच में हुई है, और कहाँ हुई है, off coast of Chennai, Chennai के कोस्ट में हुई है। तो आप देख रहे हैं ना, मैं यहाँ पर आपको डिटेल भी बता रहा हूँ और एमसीक्यू फॉर्म में भी बता रहा हूँ, इसमें आपको चीजें याद हो सके। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है क्योंकि पहली बार फर्स्ट टाइम ये एक्सरसाइज हुई है, फर्स्ट बायलेटरल एक्सरसाइज है, मैरीटाइम एक्सरसाइज है, याद रखिएगा, between India and which of the following countries has been named as exercise, याद रखिएगा अयुथ्या, याद रखिएगा। तो एक्सरसाइज अयुथ्या जो है, ये मैंने आपसे पूछा, ये एक्सरसाइज मैरीटाइम एक्सरसाइज है और पहली बार ये बायलेटरल एक्सरसाइज अभी जनवरी में हुई है, किन दो कंट्रीज के बीच में हुई है, इंडिया और दूसरी कंट्री कौन है, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने, बहुत न्यूज में भी थी ये कंट्री, याद रखिएगा। Correct answer that is Thailand. Okay, तो correct answer option number C है, दैट इज थाईलैंड, याद रखिएगा। मैंने देखिए यहाँ पे मेंशन कर रखा है एक्सरसाइज अयुथ्या एक नेवल एक्सरसाइज है, इंडिया और थाईलैंड के बीच में हुई है और ये एक्सरसाइज अभी कहाँ कंडक्ट की गई है, that is Bay of Bengal में। तो आप देख रहे हैं ना किस तरह मैं क्वेश्चंस को उसके बैकग्राउंड में भी चीजें आपको कवर करा रहा हूँ, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे थाईलैंड की कैपिटल क्या है, कमेंट बॉक्स में थाईलैंड की कैपिटल जो है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Indian army conducted exercise Topchi, याद रखिए एक्सरसाइज क्या है, एक्सरसाइज टॉपची, याद रखिए एक्सरसाइज टॉपची ये भी रिसेंटली कंडक्ट की किसने, इंडियन आर्मी ने। और ये बता देता हूँ ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है school of archery at Devlali, okay, Devlali में एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। अब क्वेश्चन देखिए किस तरह पूछ लिया मैंने, in which of the following states ये देवलाली लोकेटेड है। इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे आते हैं कि आपसे लोकेशन पूछ लेंगे ये लोकेशन कहां पर है, क्योंकि ये कोई फेमस नाम तो है नहीं, हो सकता आपको नहीं पता हो। स्टेट लिखे हुए गुजरात, एमपी, राजस्थान और महाराष्ट्र, आपको करेक्ट आंसर बताना है, ठीक है। इस तरह क्वेश्चन आते हैं तो you have to mark the correct answer. मैं डिटेल्स आपको बता देता हूँ। करेक्ट आंसर इसका महाराष्ट्र है। एक्सरसाइज टॉपची जो है, याद रखिए एक आर्मी की एक्सरसाइज है, कंडक्टेड बाय इंडियन आर्मी ने कंडक्ट किया है। और महाराष्ट्र स्कूल ऑफ आर्टरी जो है देवलाली जो है वो याद रखिए महाराष्ट्र में सिचुएटेड है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में मुझे महाराष्ट्र के गवर्नर का नाम, कमेंट बॉक्स में महाराष्ट्र के गवर्नर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज अभी न्यूज में भी थी, that is steadfast defender 2024। Okay, मैंने पूछा किस ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली ये एक्सरसाइज जो है कंडक्ट हुई है, रिसेंटली अनाउंस की गई है to conduct military exercise steadfast defender 2024। बड़ा फेमस ग्रुप है, इंपॉर्टेंट भी है, मैं बताऊंगा एक्सरसाइज न्यूज में भी है। ऑप्शंस आपके सामने किस ग्रुप ने ये ऑर्गेनाइजेशन ये एक्सरसाइज कंडक्ट करने के लिए अनाउंस किया है? इसका करेक्ट आंसर that is NATO, North Atlantic Treaty Organisation. मैंने बताया भी था आपको, इसका ब्रुसेल्स बेल्जियम जो है वो इसका हेडक्वार्टर है। अब आपके उसकी डिटेल बता देता हूं। देखिए, स्टेडफास्ट डिफेंडर 2024 एक large scale multi domain exercise है, जहां पर जितने भी ब्रांचेस ऑफ मिलिट्री है वो यहां पार्टिसिपेट करेंगी। नाटो की जितनी कंट्रीज हैं, है ना, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन से कंडक्ट करा रही है और ये ट्रांस अटलांटिक रीजन में होगी। मतलब अटलांटिक ओशन के बीच में आप देख, अटलांटिक ओशन देखे होगा आपने, उसके बीच में अटलांटिक ओशन और इधर उधर कॉन्टिनेंट्स हैं, तो ये ट्रांस अटलांटिक रीजन है, अटलांटिक ओशन के अराउंड में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जाएगी। ओके, करेक्ट आंसर है दैट इज नाटो। याद रखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, पूछी जा सकती है। नेक्स्ट, इसका सेकेंड एडिशन हुआ, फर्स्ट एडिशन हो चुका है, सेकेंड एडिशन हुआ एक्सरसाइज साइक्लोन। नाम देखिए कितना अच्छा नाम है, एक्सरसाइज साइक्लोन। और ये भी रिसेंटली कंडक्ट की गई इंडिया और किस कंट्री के साथ, ठीक है, इंडिया और विच कंट्री के साथ ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है, एक्सरसाइज साइक्लोन। ऑप्शंस आपके सामने हैं, अब directly going to the correct answer इसमें याद हो सके। करेक्ट आंसर इजिप्ट है। ये सेकंड एडिशन की मैं बात करूं तो cyclone, exercise cyclone second edition army exercise है इंडिया और इजिप्ट के बीच में। और याद रखिएगा इजिप्ट में कंडक्ट हुई है, कहां पर, दैट इज अंशास जगह है इजिप्ट में जहां पर ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। तो लोकेशन भी मैंने आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से बता दी है। चलिए नेक्स्ट आती है एक्सरसाइज खंजर, ठीक है, इंपॉर्टेंट है एक्सरसाइज खंजर, एक जॉइंट स्पेशल एक्सरसाइज है एक्सरसाइज खंजर, जो होती है इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में। किसके? इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में। ये सारी अभी 2024 में हुई है, ठीक है। और यहां मैंने पूछ लिया आपसे कि किन दो, किस स्टेट में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। और दिस इज टिपिकल क्वेश्चन। देखिए मैंने आपको कंट्री भी बता दी है, एक्सरसाइज का नाम भी बता दिया, बट ये लोकेशन कहां पर कंडक्ट की गई है, तो क्वेश्चन आप देख लेना। और कौन सा एडिशन है, इलेवेंथ एडिशन है। तो क्वेश्चन में मैंने एडिशन भी बता दिया आपको, इंडिया किर्गिस्तान भी बता दिया, एक्सरसाइज खंजर भी बता दी, किस स्टेट में कंडक्ट की गई है। Now there are four options. Okay, I am going to the correct answer. इसका करेक्ट आंसर तो दैट इज हिमाचल प्रदेश। एक्सरसाइज की बात करता हूं, एक्सरसाइज खंजर इलेवेंथ एडिशन हो रही है, आर्मी एक्सरसाइज है, इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में है और हिमाचल प्रदेश में कंडक्ट हो रही है, मतलब correct answer option number B Himachal Pradesh है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में अभी कांग्रेस गवर्नमेंट है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए हिमाचल प्रदेश के गवर्नर का नाम क्या है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट। बड़ी इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज है एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट। अभी इंडिया और किस कंट्री के साथ ये डेजर्ट नाइट कंडक्ट की गई है, ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। इसमें बता दूं आपको, इंडिया तो है, इसके साथ दो कंट्रीज और हैं, ठीक है। बड़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज, आप यहाँ डायग्राम भी देख सकते हैं, है ना, आपको एयर एक्सरसाइज दिख रही होगी। इसमें जो और पार्टिसिपेट किया वो है UAE and France. This is a very important question. UAE France है, इंडिया डेजर्ट नाइट 2024 एक्सरसाइज है, याद रखिएगा। मैं इसके बारे में बता देता हूं। डेजर्ट नाइट 2024 exercise mega air exercise है जिसमें इंडिया, फ्रांस और यूएई ने पार्टिसिपेट किया है और ये एक्सरसाइज हुई है अरेबियन सी में। कहां हुई है? अरेबियन सी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ।
ज्वाइंट military exercise है, अगेन इनॉग्रल है, मतलब अभी उद्घाटन हुआ है, पहली एक्सरसाइज है, ठीक है। सादा तंशीक, याद रखिए सादा तंशीक एक्सरसाइज है जो इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में हो रही है। 2024 में इंडिया सऊदी अरेबिया के बीच में इनॉग्रल एक्सरसाइज है। अब मैंने पूछ लिया ये किस स्टेट में हुई है, तो आप क्वेश्चन देखिए किस तरह पूछे आते हैं, या तो वो आपसे स्टेट पूछते हैं, या तो किस कंट्री के साथ हुआ है, ठीक है, या कभी-कभी एडिशन भी पूछ लेते हैं। ओके, तो यहां पर आपको बताना है ये सादा तंशीक कहां पर हुई है। इसका करेक्ट आंसर है that is option number A, Rajasthan. Okay, इसके बारे में बताता हूं। सादा तंशीक मैंने बताया इनॉग्रल एडिशन है, मतलब फर्स्ट फर्स्ट टाइम हो रही है। आर्मी एक्सरसाइज है इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में, और राजस्थान में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जा रही है, तो याद रखना आपको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, इंडियन एयरफोर्स की मैं बात करता हूं, ठीक है। उन्होंने अनाउंस किया है the conduct of exercise Vayu Shakti 2024। Vayu Shakti 2024 होने वाली है, किस स्टेट में ये एक्सरसाइज कंडक्ट होगी? एक्सरसाइज वायु शक्ति, ठीक है। अब ये ऑप्शंस है, अब देख रहे हैं किस तरह के मैंने सारे क्वेश्चंस कवर कर दिए, बिल्कुल क्वेश्चंस भी कवर कर रहा हूं, डिटेल भी बता रहा हूं। करेक्ट आंसर जो है that is option number D, Rajasthan है। एक्सप्लेन कर देता हूं मैं आपको। वायु शक्ति 2024 एयर एक्सरसाइज है जो इंडियन एयरफोर्स कंडक्ट करा रहा है, ठीक है, इंडियन एयरफोर्स कंडक्ट करा रहा है, इंडियन एयरफोर्स है। Pokhran air to ground range near Jaisalmer Rajasthan में ये एक्सरसाइज कंडक्ट हो रही है। तो जस्ट गो थ्रू करना, आपको याद हो जाएगा। कुछ लोग सोचेंगे सर कितने क्वेश्चन है, 15 क्वेश्चन सिर्फ है, चिंता मत करो, और सारी एक्सरसाइज आपको एक लेक्चर में कवर करा दूंगा। ओके, नेक्स्ट है अभी एक्सरसाइज अयुथया, अभी मैंने बताया ना आपको इंडिया और थाईलैंड के बीच में हो रही है, बड़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। अब ये एक्सरसाइज मैंने पूछा इसका सिग्निफिकेंस क्या है, जो नेवल एक्सरसाइज हो रही है एक्सरसाइज अयुथया बिटवीन इंडिया और थाईलैंड, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है। आप अगर न्यूज़ पढ़ोगे, पूरा हिंदू का न्यूज़पेपर पढ़ोगे, ये आर्टिकल आया भी है। क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, इकोनॉमिक है, टेक्नोलॉजिकल है, एनवायरमेंटल, हिस्टोरिकल, कल्चरल टाइज है, क्या है। ओके, इसका सिग्निफिकेंस है हिस्टोरिकल एंड कल्चरल टाइज, याद रखिएगा। इसका लिंकअप है इंडिया के अयोध्या से, ठीक है, देखिए मैं लिखा भी रखा है, significance of two of the oldest cities Ayodhya in India and Ayutthaya in Thailand. Okay, तो इनका सिग्निफिकेंस है, याद रखिएगा। तो करेक्ट आंसर है हिस्टोरिकल एंड कल्चरल टाइज, आप चाहे डिटेल में पढ़ सकते हैं, बट अभी याद रखना आपको option number B is the correct answer. ये एक्सरसाइज एग्जाम में आ रही है, ठीक है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, ये एक्सरसाइज एग्जाम में आएगी, आप लोग मुझे बाद में आके थैंक यू कह देना, मैं सीधे बता रहा हूँ क्वेश्चन कौन सा आने वाला है, ठीक है। इसीलिए मैं एक और क्वेश्चन इसी एक्सरसाइज पे ले आया हूँ कि what does exercise Ayutthaya translate to, इसका मतलब क्या है। ऑफकोर्स हिस्टोरिकल और कल्चरल लिंक है between Ayodhya and Ayutthaya, but ये एक्सरसाइज जो अयुथया है, ठीक है, पहली बार इनॉग्रल हो रही है, पहली बार हुई है तो इंपॉर्टेंट भी है। मैंने पूछा इसका ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब क्या है, ठीक है। ये मैं इसलिए पूछूं क्योंकि ये क्वेश्चन मुझे लग रहा है आ रहा है, इसलिए मैं इस पर दो तीन क्वेश्चन मैंने बनाए हैं। इसका करेक्ट आंसर है द इनविंस, याद रखिएगा इन इनविंसिबल, जिससे कह सकते हो undefeatable, okay, the invincible one, या तो आप कह सकते हैं द अनडिफीटेबल, ओके। तो ये इसका मतलब, इसको ट्रांसलेट अगर हम करें, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, है ना। और अगला देखिए, अगला क्वेश्चन मैंने एक और पूछ लिया है, कि ये जो बिसाइड नेवल एक्सरसाइज, एक नेवल एक्सरसाइज तो हो ही रही है, ठीक है, इसकी हुई, इनॉग्रल हुई, फर्स्ट एडिशन हुआ। जब ये एडिशन हो रहा था इसके साथ साथ में what additional coordinated activity took place, मतलब इसके साथ साथ एक एक्सरसाइज और कंडक्ट की गई, कौन सी इसके साथ साथ में एक और साइड में कंडक्ट की गई है, उसका नाम क्या है। एयर शो कंडक्ट किया गया, ऐसा करके ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज सब लोग पढ़ते भी हैं। इंडिया थाईलैंड कॉर्पोरेट एक्सरसाइज, आपने पढ़ा भी होगा, कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल एक्सरसाइज, ओके, तो ये भी साइडलाइन में हुई, याद रखिएगा। इसी एक्सरसाइज के बीच साइडलाइन में ये एक्सरसाइज भी कंडक्ट हो रही थी। डिटेल्स अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने लिख भी रखा है, 36 edition of India Thailand coordinated patrol, India Thai corporate exercise जिसको आप कहते हैं, ये भी अलॉन्ग साइड हो रही थी इस बायलेटरल एक्सरसाइज के साथ साथ में। याद रखिएगा अयुथया जो मैंने बताया उसके साथ साथ ये एक्सरसाइज भी कंडक्ट हो रही थी, इसलिए क्वेश्चन याद रखिएगा अयुथया एक्सरसाइज से आने के चांसेस थोड़े ज्यादा हैं, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन मेरा जाते जाते क्वेश्चन है, what are the three large scale exercise, okay, जो कि अनाउंस की गई है by Indian air force for the year 2024। सबसे बड़ी वॉर गेम एक्सरसाइज होने वाली है जो इंडियन एयरफोर्स ने अनाउंस की है, उस तीन एक्सरसाइज के नाम क्या है, ठीक है। अब अगर आप न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते होगे तो बता दोगे, नहीं पढ़ते होगे, मेरा लेक्चर देखते होगे तो अब अगली बार बता दोगे, कोई आपसे पूछेगा तो, क्योंकि मैं यहाँ पर आंसर बता रहा हूँ। करेक्ट आंसर है दैट इज वायु शक्ति, गगन शक्ति एंड तरंग शक्ति। तो ये तीन एक्सरसाइज हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आगे पूछा भी जाएगा वायु शक्ति 2024, गगन शक्ति 2024 और तरंग शक्ति 2024, ये रिसेंटली अनाउंस की गई है कि ये तीन जो एक्सरसाइज है, याद रखिए, I F to carry three major mega exercise joint war fighting exercise to be focus in biggest ever war games. याद रखिएगा ये न्यूज की हेडलाइन है, <coughs> हिंदू से मैंने उठाया हुआ है, एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। ओके, तो यहां पर मैंने सारी military exercise कवर की, आपने देखा मैंने क्वेश्चंस भी लिए, एक्सप्लेन भी किया, बताया भी किस तरह क्वेश्चंस आ सकते हैं। अगर ये वे पसंद आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके तो बताना बनता है कि ये वे कैसा लगा आपको। इससे मैं और ऐसे क्वेश्चंस आपके सामने लेके आऊंगा, टॉपिक वाइज आपको ऐसे डिटेल में अगर मैं करा दूंगा ना तो इससे बाहर कोई क्वेश्चन आएगा ही नहीं। ओके, और मैं आपको इस तरह बताता हूँ इसमें आपको चीज़ें याद हो सके। ओके, अगर आपको ये इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, आपको ये अच्छा लगा लेक्चर, तो आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो हमारा क्यूआर कोड है, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate आप डोनेट कर सकते हो। If you are capable then only you donate. अगर आप केपेबल नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, उससे भी हेल्प होती है। But if you are capable, आपका एग्जाम निकल रहा है, आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, खुशी में आपको डोनेट करना चाहते हो चैनल की ग्रोथ के लिए, तो आप कर सकते हो। बट एक वॉलंटरली डोनेशन है, जरूरी नहीं कि आप डोनेट करो, it depends upon you, student to student depend कर सकता है, ठीक है। अब आप कहेंगे सर ये Current Affairs की एक्सरसाइज हमने कर ली, ऐसे आप अदर टॉपिक के भी ले आओ, ठीक है, तो हमारे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस हो जाएंगे और आप डिटेल में सोल्यूशन में बताते ही हो तो वो चीज़ें भी हम याद कर लेंगे, ठीक है। तो करंट तो आपका करा दिया मैंने, बट क्या करंट के लिए आपके पास कोई बुकलेट है जो आप प्रोवाइड करते हो? ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो लोग मुझसे पूछते हैं। मैं सिर्फ करंट की नहीं, मैं हर सब्जेक्ट की बुकलेट प्रोवाइड करता हूँ, वो भी हैंड रिटन, और टोटल मेरी बुकलेट्स हैं 14 बुकलेट्स।
आप देख सकते हो, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, ठीक है, है ना, इवन आप आर्ट एंड कल्चर लो, हिस्ट्री लो, ज्योग्राफी लो, मॉडर्न हिस्ट्री लो, ठीक है, साइंस की बायोलॉजी लो, इवन Current Affairs की बुकलेट लो, पॉलिटी लो, सारी बुकलेट्स जो हैं वो अवेलेबल होती है। एनवायरनमेंट, पॉलिटी। अब आप कह रहे होंगे सर कैसी बुकलेट होती है, आप दिखाओगे क्या? देख सकते हैं बिल्कुल पॉइंट फ्रेम में हर चीज़ें मेंशन है। एग्जाम के लिए गो थ्रू करने के लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रिपरेशन करो, General Studies की सारी बुकलेट अवेलेबल है। हार्ड कॉपी नहीं बाय कर सकते, सॉफ्ट कॉपी भी बाय कर सकते हो, सॉफ्ट कॉपी भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। हार्ड कॉपी आप बाय करोगे तो कुरियर के थ्रू आपके घर पे हम पहुंचा देंगे। अब आप पूछ रहे होगे सर कैसे बाय कर सकते हैं, नीचे आप देख रहे हो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, ठीक है, आप इस नंबर पे कॉन्टैक्ट करो, व्हाट्सएप करो, हम आपको डिटेल्स देंगे। अगर आप चाहते हो एप्लीकेशन से बाय करना, एप्लीकेशन का नाम भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देवाशीष क्लासेस, आप जाकर एप्लीकेशन से बाय कर सकते हो। नाम है एप्लीकेशन का देवाशीष क्लासेस, वहां से जाकर आप हमारी सारे लेक्चर्स भी बाय कर सकते हो। याद रखिएगा नोट्स भी बाय कर सकते हो, वहां पर सारी डिटेल्स मेंशन है। ओके, और याद रखिएगा अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, प्री मेंस, इन सब के लिए आपको तैयारी करनी है और आपके पास नोट्स की कमी है या क्लासेस की कमी है और आप चाहते हो complete course, life time course, जहां पर आपको ऑप्शनल की भी क्लासेस मिले, तो आप तुरंत जाकर हमारे एप्लीकेशन को विजिट करो। हमने यूपीएससी का लाइफ टाइम कोर्स लॉन्च किया है, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। ओके, तो एक बार आप जाकर एप्लीकेशन को विजिट करो। आपको लोग सोच रहे होंगे सर वो तो हम कर लेंगे, बट इस लेक्चर का पीडीएफ कहाँ मिलेगा, ये आपका क्वेश्चन होगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम लिंक है, वहां पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। बस प्लीज़ मैं आपसे गुजारिश करता हूँ वीडियो को एंड तक जरूर देखा करो, और अगर नहीं देख पा रहे हो, अगर आप फास्ट फॉरवर्ड करके देख रहे हो तो वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। आप इतने सारे ग्रुप्स में, क्योंकि ऐसे व्यूज़ आते रहेंगे तो आप देखिए हम और अच्छे टॉपिक्स पे वीडियोस बनाते रहेंगे। ओके, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और ये वे कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। इसमें हम आगे चल के और इस पर लेक्चर्स, हम अलग अलग टॉपिक्स पर आपके सामने लेक्चर्स लेके आ सकें। ओके, तो वीडियो कैसा लगा शेयर करके जरूर बताइए। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।